अब बहुत बहुत सब्सक्राइब एक बार फिर आप सबी का और आज की वीडियो में आपके साहर करने वाली हूँ एक फ्लावर पॉट जिसे मैंने डियाएवय किया है या तो आप भी भी बोल सकते कि मैंने उसे रियूस किया है क्योंकि मेरे पास एक दो साल पहले मैंने एक लिया हुआ था जिसकी कंडिशन अपर विल्कुल भी अच्छी नहीं थी उसी को मैंने वियूस करके दुबारा से बनाया है तो चले देख लेते हैं कैसा लगता है वीडियो आप लोगों को और उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल को वीडियो अच्छी लगते हैं कि इसे लाइट करेंगा और कॉमेंट शेक्षिन में जरूरी कर बताएगा कि मेरे वीडियो साप लोग को कैसे लगते हैं साथ ही साथ मुझे अपने वीडियो में क्या इंप्रूमेंट करने चाहिए और इसके लावा एक और बात आपकेसे शेयर करना चाहती हूँ कि जैसे कि अप जांते हिं जो मेरा चैनल है उसे मैं आपकेसाइब करती हूँ डियेवाए और पेंटिंग और तो काफ़ी टाइम से मैंने भी पेंटिंग का ओप वीडियो आपके साथ यए ने हिए तो आप देखी सकते हैं कि इस पॉर्ट की कंडिशन कितनी खराब हो गई है जो भी इसके स्टोन्स वगरते सब निकल गए हैं तो अब मैं आज इसी को रियूस करने वाली हूँ पहले मुझे सारे के सारा जो इसका अदूरा सा डेकुरेशन है ना इसको निकालना पड़ेगा तो पहले मैं इसे निकाल लेती हूँ फिर आपको विताती हूँ जितना भी आप टेलकम पॉडर ले उसका आधा आपको ग्लू लेना यानि कि अगर आप चार चमज टेलकम पॉडर ले रहे तो आपको दो चमज यहां पे ग्लू का यूज करना है और अगर उसके बावजूद भी आपको लग रहे है कि हमारा जो अच्छे से बाइंड नही है या सिरेमिक पाउडर नहीं है अगर आपके पास कली है और सेमिक पाउडर है तो पिद आप बहुती ही इस इसको दना सकते अधरवाइस आप पाउडर में एगको मिला के भी एक रहे कार्ता controll बोलक है यह करता है वहुत ही अच्छे से तो मेरे पास अब भी बहुत पतला लग रहा है मुझे और इसलिये मैं और भी पाउडर मिक्स करीं काकि यह हमारा अच्छी से बाइंड हो जाए बाइंड होने के बाद यह एज इस लिए लगने वाला है इसमें मैं थोड़ा सा ऑईल भी मिक्स करीं तो ऑल अब को यह सब भी मिक्स कर चाते है तो देख लिए अब मैं स्कॉप को बिना के बिता रही हूं कि बहुत ही अच्छा है हमारा जो क्ले है एकदम रेडी हो गया है देख सकते हैं आप लोग को क्ले के जैसे ही लग रहा है यह तो जो पैटन है वो में इसी से बनाऊंगी तो सबसे पहले आपको पॉड पे क्रिएट कर सकते हैं तो देखिए मैंने इस तरीके से यहां पे से लगाया है थोड़े थोड़े सरकल बना दिये हैं और थोड़े से बड़े सरकल थोड़े से आरे टेड़े सरकल भी बना है मैंने आप तो इस तरीके से आप भी को भी बैटन क्रिएट कर सकते हैं यहां पर आप चाहे तो एक ट्री का पाटन भी कर सकते हैं तो देखते हैं ये बनने के बाद कैसा लगता है आप चाहे तो एक ट्री का पाटन भी कर सकते हैं जब बन जाएगा तो आपको बिलके काई ने कि पुराना वाला पॉर्ट है जिसे मैं यहां पे बिनाया है तो देख सकते हैं आपको मैं किस तरीके से हां पे ख्ले को एड़ किया है और यह मारा पूरा लग गया है और इसी में रग दूगी ट्राइ करने के लिए तो इसी में करने के लिए रग दिया था और अभी हो चुका है ड्राइ कम से कम मुझे इसको ड्राइ होने में आप राद भर भी लग सकती है अगर मौसम बारिश वाला है तो यह पुरा ड्राइ हो गया और उसके बाद अब मैंने हां पे कर रहा है ब्लैक कलर तो ब्लैक कलर क्यों मैंने यह पर कुछ और ही करने वाली हो तो हमारा ब्लैक कलर लग गया था और अब यह भी ड्राइ हो चुका है ड्राइ होने के बाद ही आपको दूसरा कलर यहां पर लगाना है तो मैं लगा रही हूं वाइट कलर और आप चशह है तो आप़ पर मुल्टी कलर का यूज भी कर सकते मुझे इस pot कोμά हैyttा इसा पाथ हुवा जाम तो यह बॉट कना है तो मैं आप पर ऊपिस है तो देखिग किना अच्छा लग रहा है। 22-ulle तो देखिए किस तरीके से हमारा इस सूनलूक लग रहा है कि इसमें मैं दुबारा कोटिंग गरी हुई है एक बार करने से इतना अच्छा असका लुक नहीं आ रहा था तो मैंने दुबारा से यहां वाइट कलर लगा है तो एक पॉर्ट हमारा बन चुका है और उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे प्लीज लाइक कर दीजेगा शेयर करेगा और मिलेंगे फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पॉर वाचिंग